को साथ लेकर, आदिवासियों को साथ लेकर, अपने प्राणी मात्र से प्रेम करते हुए भगवान राम ने जिस प्रकार से राम रावण का युद्ध हुआ और माता सीता को वापस लेकर के आए और रावण को धूल चटाने का काम अगर किसी ने किया, भगवान राम ने किया, जिनका पूरा जीवन भगवान राम का जैसा पुत्र, भगवान राम का पुत्र दशरथ को मिलना, राजा दशरथ का जीवन धन्य हुआ। माता सीता को भगवान राम जैसा पति मिला। भगवान के उस जीवन से कौन सा संबंध पवित्र नहीं हुआ, किसका मान नहीं बढ़ा। आदर्श पुत्र, आदर्श पिता, आदर्श शासक। वो शासक तो ऐसा शासक जिसने सबने सोचा अगर राज्य चाहिए तो राम राज्य जैसा चाहिए। राम राज्य की कामना सब करते हैं। भगवान राम राज्य की कामना करने का मतलब ही गरीब से गरीब आदमी के जीवन में भी सुख का सवेरा लाना, उसके कष्ट मिटाना, देश को स्वाभिमान के साथ जीना सिखाना, सुव्यवस्था स्थापित करना, इतिहास, भूगोल, हर जगह सनातन संस्कृति के लक्षण दिखाई देना। लेकिन मित्रों, बड़े दुर्भाग्य के साथ कहना पड़ रहा है, देश के आजादी तो 47 में मिल गई, लेकिन भगवान राम को भी अपने घर में आने में 70 साल लग गए। ये बड़े दुर्भाग्य के साथ कहना पड़ रहा है। लेकिन भगवान राम का प्रवेश, भगवान के रूप में उनकी प्राण प्रतिष्ठा, ये केवल भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा नहीं हुई, ये पूरे देश की प्राण प्रतिष्ठा हुई। हमको इस बात का गर्व और गौरव है। अयोध्या का वो दिन जिसने आंखों से देखा, नयन उसके खुले के खुले रह गए, आंखों से अश्रु की धारा बह निकली। एहसास हुआ, हाँ परमात्मा, ये 500 साल बाद हमारा समय आया कि जब भगवान को हम अपने अयोध्या में भगवान राम नहीं जाएंगे तो कौन जाएंगे। लेकिन बड़े दुर्भाग्य के साथ कहना पड़ रहा है, भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा के अवसर पे भी पहले तो निर्माण कार्य में अड़ंगे लगे और बाद में भगवान के निर्माण कार्य के बाद जब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया तो दिए फैसले के बाद भी उनके गर्भगृह के प्रवेश के अवसर पर निमंत्रण दिया, लेकिन अभागे लोग जिन्हें निमंत्रण भी ठुकरा दिया। बड़ी दुर्भाग्य की बात है। कोई मक्का मदीना में भगवान राम का मंदिर नहीं बन रहा था, भगवान राम का मंदिर तो अयोध्या में बन रहा था। अरे भगवान राम के निमंत्रण को ठुकराना बड़े दुर्भाग्य की बात है। हमारी पार्टी नहीं, कांग्रेस के ही करीब कई वरिष्ठ नेताओं ने अपनी पार्टी के निर्णय का विरोध करके कहा कि यह गलत हुआ है। मुझे इस बात की प्रसन्नता है, आज नहीं तो कल अब जो सांस्कृतिक अनुष्ठान का जो पर्व चल रहा है, निश्चित रूप से जनता समझदार है, ऐसी नादानियों से बचना चाहिए। निश्चित रूप से देश की बहुसंख्यक आबादी अगर किसी को आराध्य मानती है तो सबको उनका सम्मान करना चाहिए। हमारे लिए सर्वधर्म सद्भाव की आधार पर देश की सरकारें बनती है। देश सबके संभावनाओं का और भावनाओं का दोनों का आदर करना जानता है। संभावनाओं के आधार पर हम विकास का रास्ता पकड़ते हैं और भावनाओं के आधार पर सनातन संस्कृति पे गर्व करते हैं। इसी से रास्ता निकलता है। मुझे इस बात की आनंद भी है, balaghat जैसे जिले में मैं जब पहली बार आया और दोपहर 12-1 बजे बाद भी सड़कों पर जो आपने प्यार लुटाया है, जीवन भर नहीं भूलूंगा जो आपने प्यार दिया है। मुझे इस बात का एहसास है कि आप और हम मिलकर के आने वाले समय में भारत को आगे बढ़ाने के लिए स्वामी विवेकानंद ने जब घोषणा की थी कि 21वीं शताब्दी भारत की होगी और भारत की 21वीं शताब्दी के लक्षण हमको दिखाई दे रहे हैं। अब जिस प्रकार से हमारी अर्थव्यवस्था आगे जा रही है, जिस प्रकार से दुनिया के देश, चाहे अमेरिका हो, इंग्लैंड हो, रूस हो, यूक्रेन हो, कोई भी देश, हर देश ने नरेंद्र मोदी जी के साथ कदम से कदम मिलना चलने के लिए रात में भी सपना देखना चालू किया। हमको खुशी है इस बात की, हर देश भारत के साथ मित्रता करना जानता है और मित्रता करना नहीं जानता, मित्रता करना चाहता भी है। इसलिए अयोध्या से, दोबारा सुनना, अयोध्या से अरब तक हमारे देवालय चमचमा रहे कि नहीं चमचमा रहे, आकाश से बात करते दिखा दे रहे, हमने अपनी आंखों के माध्यम से देखा है। और क्या चाहिए हमको? हमारे देश की यही प्रगति आगे बढ़ती रहे, प्रत्येक गरीब आदमी के जीवन में कोई कष्ट न हो। मध्य प्रदेश सरकार भी प्रयास कर रही है, एक के बाद एक लगातार विकास के कामों में पर्याप्त धनराशि देकर के डबल इंजन सरकार के माध्यम से, और अब की बार मोदी जी के नेतृत्व में हम मुहाने खड़े हैं। दोनों बार की सरकार ने देश के साथ बहुदलीय व्यवस्था के बजाय एक दलीय व्यवस्था की तरफ कदम बढ़ाया है और सरकार मजबूती से बढ़ी है। अभी हम पांचवी अर्थव्यवस्था हैं, लेकिन अगली बार हम देश का नंबर 1 स्थान विश्व में पाएंगे। भारत दुनिया में सबसे नंबर 1 स्थापित हो जाए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में, इसलिए मध्य प्रदेश सरकार काम करती रहेगी। मेरी बात से सहमत हो तो जोरदार ताली बजा के एहसास करा इस बात का कि हाँ, हम अपने लोकतंत्र को मजबूत करना जानते हैं, हाँ, हम अपने देश के प्रधानमंत्री से प्रेम करते हैं, हाँ, हम देश के साथ कदम से कदम मिला के चलना जानते हैं। और अब मैं नहीं कह रहा हूं, हमारे संसद में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और अध्यक्ष जी ने, खड़गे जी ने कहा, वो नारा लगा रहे हैं, ये लोकतंत्र की खूबसूरती है। उनने कहा कि अब की बार 400 पार। मैं आज के अवसर पर राजनीति तो नहीं कर रहा हूं, लेकिन लोकसभा में ये जो अंदर का विनोद होता है, अंदर का भाव जो आता है, निश्चित रूप से वो आने वाले संकेत की तरफ इशारा करता है। मैं और आप सब मिलकर के आगे हम बढ़ेंगे और मध्य प्रदेश सरकार भारत सरकार के साथ जुड़ करके निश्चित रूप से मध्य प्रदेश को आगे बढ़ाएगी, मध्य प्रदेश को देश का नंबर 1 राज्य की स्थापित करेगी। इस दिशा में हम आगे बढ़ते रहेंगे। मेरा अगला जब दौरा होगा तो आज तो मैंने सामूहिक रूप से भूमि पूजन लोकार्पण किए, अगली बार एक एक विधानसभा में जाएंगे, हर स्थान पर निर्माण कार्य के लिए जनता से मिलेंगे। थोड़ा समय कम था, कई सारे कारणों से ये अभी अपनी 2-3 महीने का समय भी नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी हमने कहा कि आज मैं लगभग 48वें जिले में आया हूं और कोशिश कर रहा हूं ये सरकार संवेदनशील सरकार है, ये सरकार गरीबों के आंसू पोंछने वाली सरकार है, ये सरकार अधिकारियों कर्मचारियों को संदेश देना जानती है कि पारदर्शी, जवाबदेही, चाहे ड्राइवर क्यों ना हो, उनकी इज्जत भी सरकार की इज्जत है, उसकी इज्जत में हाथ डालने का किसी के वो अधिकार नहीं है। ये सरकार इस बात के लिए भी प्रेरित करती है कि अगर खुले में कोई मटन बेचे, मांस बेचे, फूड सामग्री बेचे, कानून उसकी अनुमति नहीं देता है। इसलिए खुले में किसी को भी इस प्रकार के सामान बेचने की अनुमति नहीं होगी। हम सब उनके लिए मार्केट बनाएंगे, बंद एक अपने उनके बाजार में जिनको खाना है मना नहीं करेंगे, लेकिन खुलेआम बेचना ये तो सबका अपमान है। और अपमान से बढ़कर के कोई अगर ये गंदी मछली, गंदा कोई खाना खाएगा तो उसका जीवन बिगड़ेगा, उसको खाने के साथ स्वास्थ्य की अपनी मूल चीज से खिलवाड़ हो जाएगा, तो उससे बचाना भी सरकार की जवाबदारी। तो निश्चित रूप से खाने में मना नहीं है, लेकिन बाजार बना करके, और ध्यान देना, कोई नगर निगम, नगर पालिका, कोई नगर परिषद या पंचायत में पैसे नहीं है, सरकार सबको पैसे देगी। आप बाजार बनाओ, निश्चित रूप से उनका निश्चित स्थान रहेगा जहां वो सामान बिकेगा, लेकिन खुलेआम इस प्रकार से बेचने की अनुमति नहीं होगी। मेरी अपनी ओर से आज के इस अवसर पर balaghat के अंदर मेरे मित्रों ने बहुत सारी बात अलग अलग कही है। आने वाले समय में जब तक सरकार नहीं बनती तब तक अलग अलग दलों के हो सकते हैं, लेकिन सरकार बन जाए तो सरकार के साथ सब बैठते हैं। आप भी जो कोई विकास के काम दोगे, मैं समान रूप से सबको साथ लेके चलने में विश्वास करता हूं, क्योंकि मध्य प्रदेश को आगे बढ़ाना है, प्रदेश को आगे बढ़ाना है, देश के साथ चलना है। माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में सारे प्रदेश लगातार धन के आधार पर कोई अभाव महसूस नहीं कर रहे हैं। तो निश्चित रूप से हम और आप सब मिलेंगे और मध्य प्रदेश को आगे बढ़ाएंगे। बोलो मेरे साथ, आप तैयार है?
अगर तैयार है तो खड़े हो जाओ अपने स्थान पर, अपने हाथ की मुट्ठी बांधो और संकल्प करो, आने वाले समय में हम और आप सब मिलकर के माता बहनों की इज्जत करेंगे, गरीब से गरीब आदमी की सेवा करेंगे, नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में मध्य प्रदेश को और आगे बढ़ाएंगे। बोलिए मेरे साथ, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। बहुत बहुत धन्यवाद। भारत माता की जय।